Hello friends, welcome back once again on Awaken Brains. दोस्तों, आप सबका एक बारी फिर से Awaken Brains यूट्यूब चैनल पर मैं वेलकम करता हूं, स्वागत करता हूं। आज के इस नए वीडियो में एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे आप सब जानते हैं कि जेकेएसएसबी ने कुछ दिन पहले ही एडवांस नोटिस जारी कर दिया है अब conduct of OMR based written examination for the post of supervisor social welfare department. और इससे पहले एक अपडेट आया था कि 201 वैकेंसी से घटाकर अब सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट के पास सिर्फ 186 ही वैकेंसीज हैं। तो कंपटीशन तो होगा, उस कंपटीशन की तैयारी के लिए हम यहाँ पे ये वीडियोस आपके लिए ला, लाए हैं और मुझे उम्मीद है कि आपको ये काफ़ी हेल्पफुल होंगे। और यहाँ पे टेंटेटिव डेट आप सब जानते हैं 23 जून 2024 भी डिक्लेयर कर दी है जेकेएसएसबी ने। एडमिट कार्ड भी जल्दी रिलीज हो जाएंगे, इसलिए यहाँ पे आपके पास रिवीजन करने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं है। उसी को मद्देनज़र रखते हुए मैं ये वीडियोस आपके साथ शेयर करने आया हूँ। यूनिट वाइज यहाँ पे आपको MCQs different books different sources से मैं बताने की कोशिश करूँगा। फिलहाल जो मैं किताब लाया हूँ ये सारे कैंडिडेट्स जो हैं वो परचेज नहीं कर पाते, महंगी किताबें होती हैं, वो मैं खुद परचेज कर रहा हूँ और आपके लिए रिवीजन के लिए यहाँ पे आपकी हेल्प के लिए आया हूँ। तो यहाँ पे इस चैनल पर आप नए हैं, पहली बार आए हैं, तो इसी तरह के job related videos, educational videos और जॉब रिलेटेड अपडेट, जेकेपीएससी, JKSSB, J&K की तमाम इंफॉर्मेशन जॉब रिलेटेड यहाँ पे आपको मिलती रहती है और साथ में एजुकेशनल कंटेंट, एग्जाम कंटेंट भी मिलता रहता है। तो यहाँ पे पर्टिकुलरली ये वीडियो सीरीज जो है अब मैं कुछ दिन के लिए जो है जारी कर रहा हूँ सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट में supervisor FEMALE की पोस्ट के लिए और यूनिट वाइज जो है SPECIALIZATION जो 60 मार्क्स का सिलेबस है उसका यूनिट वाइज जो है MCQs विद आंसर आपके साथ डिस्कस करूंगा। तो आप बने रहिए इस वीडियो के साथ, काफी हेल्पफुल होने वाला है, शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके जाएं, काफी हेल्प होगी। बेल नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर लेटेस्ट वीडियो आप तक हमारा इसी तरह से पहुंचता रहे। इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगी इस वीडियो में और ये वीडियो के कंटेंट आपको अच्छे लगे, MCQs अच्छे लगे, तरीका अच्छा लगा, तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिएगा। कोई भी सुझाव, कोई भी क्वेरी हो वो भी कमेंट में पूछना ना भूलिएगा। तो बिना वक्त गवाए चलो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको कहा कि जेकेएसएसबी का हम यहाँ पे supervisor की पोस्ट के लिए यूनिट वाइज SPECIALIZATION जो 60 मार्क्स का सिलेबस है, यहाँ पे आप देख सकते हैं 60 मार्क्स का सिलेबस है, वो आपके लिए MCQs की शक्ल में लाए हैं ताकि आपको रिवीजन करने में मदद हो। यूनिट वाइज SPECIALIZATION को यूनिट 1, यूनिट 2, यूनिट 3, यूनिट 4, यूनिट 5, यूनिट 6, इस तरह से हम ये वीडियोस लाएंगे और MCQs लाएंगे, विद आंसर्स लाएंगे और डिफरेंट बुक्स की सोर्सेज से लाएंगे। फिलहाल जो ये बुक मैं ले रहा हूँ ये भी काफ़ी अच्छी है, काफ़ी रिव्यू करने के बाद मैंने इसे परचेज किया है। आई होप कि आपको यहाँ पे ये वीडियोज़ यहाँ पे रिवीजन करने में काफ़ी मदद करेंगे। अगर आपके पास किताबें भी होंगी तो भी आपको किताब पढ़ने में काफ़ी टाइम लगता है। ये वीडियोस आप फास्ट फॉरवर्ड करके भी क्वेश्चन आंसर सुन सकते हैं ताकि आपको रिकॉल और रिवीजन करने में मदद होगी। तो हम शुरू करते हैं आज JKSSB SUPERVISOR की post unit one specialization MCQs question with answer 60 marks का पहला यूनिट। तो दोस्तों यहाँ पे आप देखें पहले यूनिट वन के कंटेंट क्या है। स्पेशलाइजेशन जो 60 मार्क्स का सिलेबस है उसमें कंटेंट यूनिट वन के हैं सोसाइटी, कम्युनिटी एंड एसोसिएशन। दूसरा है सोशल स्ट्रेटिफिकेशन जिसमें caste, class, social stratification in India की बात की गई है। तीसरा है social institution, norms, values, folkways and mores. चौथा है मैरिज, किनशिप एंड फैमिली। पांचवा यूनिट है सोशल चेंज, इंडस्ट्रियलाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन और मॉडर्नाइजेशन। तो इस सारे इन सब टॉपिक्स को मिलाकर बनता है यूनिट वन। आप सबने ये पढ़ा भी होगा। एमसीक्यूज प्रैक्टिस, एमसीक्यूज को सॉल्व करना, एमसीक्यूज को सुनना, क्वेश्चन आंसर्स को बार-बार, ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है ताकि आपको एग्जाम में क्वेश्चन सॉल्व करने में मदद मिलती है। तो चलो शुरू करते हैं आज के एमसीक्यूज। तो यहाँ पे एमसीक्यू में क्वेश्चन नंबर वन है, यहाँ पे sociology is the study of, तो option B society. Question number two यहाँ पे appearance of Ibn Khaldun was in option number A 1332 to 1406 AD. यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थ्री पे चलेंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा question number three, in common parlance a person is said to be cultured if he is, तो यहाँ पे ऑल थ्री में आएगा polished in manners, polite in speech, refined in taste. यहाँ पे अगर कहीं पे भी किसी को क्वेश्चन का कोई डाउट हो तो, या आपके पास सही आंसर हो, यहाँ पे बुक में एरर हो तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा। Positive comments are always welcome in my videos. Question number four, the classic definition of culture is given by anthropologist. यहाँ पे ऑप्शन ए आंसर है टेलर रीड्स। तो यहाँ पे आप समझ गए होंगे कि क्लासिकल डेफिनेशन ऑफ कल्चर जो है वो एंथ्रोपोलॉजिस्ट ने दी है और उसका नाम टेलर रीड्स है। क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ चले तो क्वेश्चन नंबर फाइव में आप देखें one of the following is not the characteristic of the culture. तो ऑप्शन सी सीधा आंसर यहाँ पे मैं पढ़ लेता हूँ, it is found both in the animal and the human society. Question number seven पे, सिक्स पे चलते हैं तो क्वेश्चन नंबर सिक्स यहाँ पे आप देखेंगे cultural traits, cultural traits are formed on the basis of A needs of life. Question number seven यहाँ पे cultural growth is a continuing process, option B a continuing process. Question number eight पे चलेंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा Dull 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 diffusion means cultural diffusion means merger of cultural traits. Question number 9, cultural diffusion can start only from, यहाँ पे option A centers of cultures anywhere. यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 10 पे चलेंगे हम, तो क्वेश्चन नंबर 10 आपको देखने को मिलेगा material culture is always the product of, यहाँ पे ऑल ऑफ these. किस किस का मटेरियल कल्चर जो है किसका प्रोडक्ट होता है, आइडियाज का, नॉलेज का, स्किल्स ऑफ मैनकाइंड। तो यहाँ पे all of these, option D is the correct answer. The community is to be found in, यहाँ पे ए आंसर आएगा एवरी ह्यूमन सोसाइटी, जहाँ पे भी ह्यूमन सोसाइटी होगी वहाँ पे कम्युनिटी आपको मिलेगी। क्वेश्चन नंबर, अ, यहाँ पे 11 के बाद आप चलेंगे तो क्वेश्चन नंबर 12 पे आपको देखने को मिलेगा community is more self sufficient than B groups. Community जो है सेल्फ सफिशिएंट है ग्रुप से ज़्यादा। ऑब्वियसली ग्रुप्स तो किसी का भी हो सकता है, कम्युनिटी जो है वो वहाँ पे आपस में निर्भरता जो है वो ज़्यादा होती है, सेल्फ सफिशिएंट होती है, क्योंकि आपस की नीड वो अपनी कम्युनिटी से पूरा करते हैं। Question number 13, community is less self sufficient than यहाँ पे सोसाइटी। उसके बाद यहाँ पे आप क्वेश्चन नंबर 14 पे चलेंगे तो in a community members are suppose to be primarily share यहाँ पे common interest. Option C is the correct answer. Question number 15, the basic sorry the basis of the community is यहाँ पे कॉमन लोकेलिटी, कॉमन लोकेलिटी ही इसका बेसिस है। इन, uh, यहाँ पे question number 16, in a community effects of common locality is being much reduced by, यहाँ पे आगे क्वेश्चन का पूरा कंप्लीट यहाँ पे ऑप्शन के साथ मिलेगा आपको ऑप्शन बी इसका answer, developed means of transportation and communication. तो जहाँ पे भी आपको क्वेश्चन सुनने में दिक्कत आए, देखने में, आप स्लो भी कर सकते हैं, फास्ट फॉरवर्ड भी कर सकते हैं, दोबारा भी रिवाइज, अ, रि-, अ, रिवाइंड कर सकते हैं, पीछे जा सकते हैं। तो मैं दोबारा क्वेश्चन नंबर 16 पढ़ लेता हूँ। In a community effects of common locality is being much reduced by, तो यहाँ पे ऑप्शन यहाँ पे इसका है B, developed, uh, means of transportation and communication. Question number 17, forgiving factor in community life is, यहाँ पे ए, अ, यहाँ पे देखेंगे आप तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स। और क्वेश्चन नंबर 18 में आप देखेंगे which of the following is not a basis of the community life, तो यहाँ पे कॉमन थिंकिंग आंसर आएगा ऑप्शन ए कॉमन थिंकिंग। बिना टाइम गवाए मैं थोड़ा क्विक यहाँ पे क्वेश्चन भी पढ़ रहा हूँ, आंसर भी पढ़ रहा हूँ, ताकि आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो। Which of the following is essential factor in community life, option है B likeness. Question number 20, which of the following is not main factor responsible for the development of community, option A character, option A character. Question number 21, the percentage is called as, यहाँ पे scientific age, scientific age. Question number 22, in rural society even now a family is like, यहाँ पे option C association, association. Rural society means a collection of homes in a village.
तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 24 है, according to the MacIver state is more association than a community. Community the village, question number 25, the village community is one of the results of option B agricultural system, agricultural system. Question number 26, which of the following is not an essential condition for the formation of an association? तो ऑप्शन ए आएगा, people may or may not be organized. ये हो भी सकते हैं ऑर्गेनाइज या नहीं भी हो सकते, वो उनकी अपनी मर्जी है, अपनी चॉइस है। क्वेश्चन नंबर 20 यहाँ पे 7 पे आप आ जाएं तो यहाँ पे देखने को मिलेगा question, which of the following is not true of an association? Option A, it came long before the society, ये सही नहीं है, बाकी सही है, it came after the society, it is formed for a specific purpose. तो आप एक ऑप्शन, क्वेश्चन के अंदर जो ऑप्शंस हैं उनको भी ज़रूर डिस्कस करें, उनको भी जो सॉल्व करने की कोशिश करें, इससे ज़्यादा नॉलेज आपकी बढ़ेगी। क्वेश्चन नंबर 28 में है, which of the following is not true of an association but that of the community. तो ए ऑप्शन सही है, it has distinctive organisational features. Question number 29 यहाँ पे देखने को मिलेगा, which of the following is true of an association? A option, it can not be natural, it can not be natural. Question number 30, which of the following is true of a community but not of an association? तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा option B correct answer, it meets all demands of the people. Question number 31, a community is more than any specific organisation that raise within it, it is said by, यहाँ पे ये किसने कहा, आर एम मकाइवर ने कहा है। क्वेश्चन नंबर 32 पे जाएं तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा which of the following is true of the community. तो आंसर यहाँ पे ए रहेगा, it does not indicate procedures, it does not indicate procedures. Question number 33, social institutions are the very heart of culture of a community, undoubtedly it's proud was said by, यहाँ पे मकाइवर ने कहा है, option C MacIver. Manifest functions of an institutions are those which are option D none of these, ना अनस्टेबल, ना अनऑर्गेनाइज, ना कम्युनिटी। तो यहाँ पे मैनिफेस्ट फंक्शंस में कोई भी नहीं है इनमें से। क्वेश्चन नंबर 35 में which of the following is not concerned with the institution of family, option C family business. ये जो है इसके साथ जो है नॉट कंसर्न है इंस्टीट्यूशन ऑफ फैमिली के अंदर ये नहीं आता, चाइल्ड आता है, मैरिज आता है बिल्कुल, और फैमिली बिजनेस नहीं आता। क्वेश्चन नंबर 36 आप चलें तो देखें which of the following is not the function of social institution, तो ऑप्शन बी है imposing morality and ethics.
अब क्वेश्चन नंबर 37 पे आप चलेंगे तो which of the following is not essential element of community, तो यहाँ पे आंसर मिलेगा बी, तो यहाँ है common behaviour. Question number 38 पे चलें तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा which of the following is not true of an institution, option B it performs foundational function, it performs foundational function. Who has said, question number 39, who has tried, who has tried to divide the functions of an institution as manifest and latent, तो ऑप्शन बी है Merton, Merton, Merton. Question number 40 आप देखें तो society can be properly studied if latent and manifest functions are, यहाँ पे option B allowed to come closer to each other. उसके बाद यहाँ पे 41 पे चलें तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा when the researchers ask the respondent face to face question, this method is called, simple है इंटरव्यू शेड्यूल, इंटरव्यू शेड्यूल कहा जाता है। 42 पे चलें, power that people consider legitimate is known as, यहाँ पे इसको अथॉरिटी कहते हैं। जो लेजिटिमेट है, जो आपको दी गई है और जो मिली है आपको, वो लेजिटिमेट, उसको अथॉरिटी कहते हैं। और question number 43, social structure of a society is the network of D compliance to norms. Question number 44, W I D approach believes in, तो यहाँ पे हम ऑप्शन पे ही चलेंगे डायरेक्टली, तो यहाँ पे ये क्वेश्चन का आंसर है सी, आपका ऑप्शन मिल गया यहाँ पे, incorporating women in development activities. उसके बाद यहाँ पे आप चलेंगे क्वेश्चन नंबर 45 पे, gerontology is the study of, gerontology किसकी स्टडी है, एज्ड एंड एजिंग की स्टडी को ग्रेनोटोलॉजी कहते हैं। The most pervasive of social processes are, यहाँ पे कंपटीशन, बी ऑप्शन इसका सही है। Abstract sentiments are, question number 47 का option C, provide a focus for allegiance. उसके बाद 48 पे the creative potential of personality is accounted for by, यहाँ पे option B drive psychology, drive psychology. 49 और क्वेश्चन पे चलें तो the, uh, the country with better record for gathering population statistic than any other is, यहाँ पे ऑप्शन ए है जापान। दोबारा से पढ़ लेता हूँ, the country with better record for gathering population statistic than any other is, तो जापान का रिकॉर्ड जो है बेटर है बाकी कंट्रियों से, जो कि पॉपुलेशन की स्टैटिस्टिक को बयां करता है, डिस्क्राइब करता है, एक्सप्लेन करता है बेटर वे में जापान एक्यूरेट डेटा के साथ, जो है, इसलिए जापान को यहाँ पे टॉप प्रायोरिटी में रखा गया है। क्वेश्चन नंबर 50 में the exception to the typical application of endogamy is, यहाँ पे option C kinship, kinship, kinship. The 51 question का क्वेश्चन है the Hindu marriage act was enacted in the year, यहाँ पे 1955, 1955, यानी कि एक बात और याद रख सकते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन जो है इफेक्ट में आने के बाद, 26 जनवरी 1950 आने के बाद ही द हिंदू मैरिज एक्ट जो है वो लाया गया था 1955 में, ऐसे भी याद रख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 52 में देखें तो Hindu adoption and maintenance act was passed in the year 1956, 1956। The medical termination of pregnancy act was approved in the year, पहली बार 1971 में, 1971 में इसको लाया गया था। Question number 54, which article assures equality to all citizens including women? तो यहाँ आर्टिकल 14 इसका आंसर है, option number C, option C. उसके बाद question number 55, the social welfare department has established dash dash in order to look the problems of women. तो कौन सा डिपार्टमेंट है? वुमेन्स ब्यूरो जो है वो एस्टैब्लिश किया गया है जो फीमेल्स की प्रॉब्लम को देखने के लिए। यहाँ पे फीमेल सुपरवाइजर जो है ये पोस्ट है और फीमेल्स के लिए ही है पर्टिकुलरली, इसमें मेल कोई भी नहीं होगा। तो ये भी आप याद रखें कि फीमेल के जनरल नॉलेज क्वेश्चन भी ज़रूर याद रखें, पर्टिकुलरली जो फीमेल्स के लिए होते हैं, हो सकता है वो भी आपको पूछे जाएं। 56 में आप देखें the national commission for women was set up in the year 1992, option A 1992। Sociological differences between man and women is called as, यहाँ पे जेंडर कहा जाता है। सोशियोलॉजिकल डिफरेंसेस में जेंडर कहा जाता है, सोशियोलॉजिकल डिफरेंसेस में जेंडर कहा जाता है। 58 क्वेश्चन देखें, वुमेन आर रेफर्ड एज, यहाँ पे होम मेकर्स कहा जाता है, डोमेस्टिक हेल्पर नहीं कहा जाता, प्रेशर ग्रुप्स नहीं कहा जाता, डिसीजन मेकर नहीं कहा जाता, होम मेकर्स कहा जाता है। ये तमीज़ और डिसिप्लिन वाला वर्ड जो है फीमेल्स को दिया गया है। यहाँ पे 59, the fifth women's world congress was held at, यहाँ पे बीजिंग चाइना का शहर भी है और कैपिटल भी है, तो वहाँ पे ये हेल्ड हुआ था। क्वेश्चन नंबर 60 पे चलें हम, तो यहाँ पे I R D P stands for, यहाँ पे आता है integrated rural development programme, option B. Question number 61, the Sanskrit word vivah means, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा third samskara of a man's life. उसके बाद नेक्स्ट देखें आप question number 62, sex, age and caste are the examples of, यहाँ पे status set, status set option D. The primitive society was regulated by written laws, written laws. Caste can be defined as, यहाँ पे a form of social stratification, a form of social stratification. Question number 65 में देखें, any portion of community marked off from the rest by social status is, यहाँ पे आप देखेंगे social class, option C social class. Social stratification, यहाँ पे देखें आप सोशल स्ट्रेटिफिकेशन क्या है, ऑप्शन है is an unavoidable phenomena, unavoidable phenomena. Question number 67 पे पहुंच चुके हैं हम। India is a society in which the basic unit of stratification is the caste, is the caste. Caste जो है बेसिक स्ट्रेटिफिकेशन है, बेसिक डिवीजन है।
Social stratification implies social inequality, option A social inequality. Class distinction, option question number 69, class distinction is यहाँ पे one of the basis of wealth, one of the basis of wealth, wealth के बेसिस पे क्लास डिस्टिंक्शंस हुआ करती हैं या होती हैं सोसाइटी के अंदर। क्वेश्चन नंबर 70 जो कि आज का आखिरी क्वेश्चन भी है इस यूनिट का, यूनिट नंबर 1 का और वीडियो नंबर 1 का। Caste system is determined by, यहाँ पे birth itself, birth itself, birth जिस फैमिली में होगा वही कास्ट जो है आपकी होगी। तो यहाँ पे एक क्विक रिवीजन जो है मैं करवा रहा था आपको यूनिट वन, यूनिट 1 स्पेशलाइजेशन का, जो कि 60 मार्क्स का टोटल सिलेबस है। आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अभी तक आप इस वीडियो को देख रहे होंगे, जुड़े होंगे, सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरह के आगे भी जो हम सीरीज़ लाएंगे unit 2, unit 3, unit 4, unit 5, unit 6, इसी तरह से, और डिफरेंट बुक्स और डिफरेंट सोर्सेज से, ताकि आपको रिवीजन करने में मदद हो, सुपरवाइज़र का एग्ज़ाम निकालने में आपकी मदद हो। फिलहाल तो हम स्पेशलाइजेशन पर फोकस करेंगे, उसके बाद जीएस, करंट अफेयर्स और बाकी सारे वीडियोस भी आपके साथ डिस्कस ज़रूर करेंगे। और पहले भी कुछ वीडियोस मैंने चढ़ाए हैं, वो भी आप ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। अगर आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, आपके सिलेबस के हिसाब से आपको कोई फ़ायदे वाला वीडियो मेरे यहाँ पे मिलता है तो उसे भी ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। सब्सक्राइब नहीं किया है तो इन्हीं इसी तरह के आगे आने वाले वीडियोज़ के लिए भी इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिएगा। हाँ, एक बात और दोबारा से रिपीट कर लेता हूँ, कहीं पे भी कोई आंसर आपको गलत लगता है तो आप अपने हिसाब से उस आंसर को ज़रूर कमेंट में लिखिएगा ताकि बाकियों को भी हेल्प होगी। वीडियो को देखना, शेयर करना जो है अच्छी बात है। अगर आपको ये कंटेंट अच्छा लगा अपने दोस्तों के साथ जिन्होंने भी फीमेल के लिए सुपरवाइज़र की पोस्ट के लिए अप्लाई किया, उनके साथ भी इस वीडियो को डिफरेंट ग्रुप्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो जाते जाते इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट यूनिट नंबर 2 के साथ। तब तक रखिए अपना बहुत सारा ख्याल। God bless you all.